अस्सलाम वालेकुम dear student, second year mathematics में MCQ पास पेपर के MCQ हम रिकॉर्ड करा रहे थे। ये MCQ पिछले 10 इयर्स सप्लीमेंट्री पेपर्स में आ चुके हैं और इसको हम चैप्टर वाइज हम रिकॉर्ड करा रहे हैं ताकि आप एक चैप्टर को पिक करके उसके पास पेपर के MCQ की प्रैक्टिस कर सकें। हाँ बेटा, स्टार्ट करते हैं हम। हमारे पास ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर 1 है, ln x cube plus 1, इसका डिफ्रेंशिएट करना है। ln को याद रहे, ln के कोई माने नहीं होते, या तो ln x होता है या फिर ln box होता है। ln x का डेरिवेटिव आप जानते हैं 1 अपॉन एक्स है, ln box का डेरिवेटिव 1 अपॉन बॉक्स है और उसके बाद डिफ्रेंशिएट करेंगे हम सिर्फ और सिर्फ बॉक्स को। तो यहाँ जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है d upon d x ln x cube plus 1, तो हम इस पूरे एक्सप्रेशन को ln के बाद जो लिखा हुआ है बॉक्स मान लें, इस बॉक्स को अब इसे क्या पढ़ेंगे, ln box. ln box का डेरिवेटिव 1 अपॉन बॉक्स होगा, 1 अपॉन एक्स क्यूब प्लस 1 आ जाएगा। उसके बाद आपने डिफ्रेंशिएट करना है सिर्फ और सिर्फ बॉक्स को। बॉक्स में क्या लिखा हुआ है, एक्स क्यूब प्लस 1। जब ये d upon d x apply होगा, ये वाला एक्स क्यूब प्लस 1 अपनी जगह रहेगा, इसका डेरिवेटिव होगा 3x square, multiply होके 3x square upon x cube plus 1, 3x square upon 1 plus x cube या एक्स क्यूब प्लस 1 इसका जवाब होगा। I hope ये क्लियर है। आप बेटा यहाँ क्वेश्चन देखें, ln, याद रहे ln ए की पावर b by property, ये b नीचे शिफ्ट हो जाएगा, b ln a हो जाता है। ये लॉग की अपनी ओन प्रॉपर्टीज़ हैं, ये भी याद होना चाहिए। ln e, ln का मतलब लॉग बेस ई के साथ, बेस लॉग बेस ई है, सामने भी ई लिखा हुआ है, तो रिजल्ट किसके बराबर होता है, 1 के बराबर होता है। आए इस क्वेश्चन की तरफ। इसे सॉल्व करने से पहले लॉग की अपनी प्रॉपर्टीज़ अप्लाई करेंगे। ln a की पावर b, ये जो b है, ये जो पावर है, ये नीचे शिफ्ट हो जाएगी बाय प्रॉपर्टी, ln e आपको मिल जाएगा। अभी बताया log e, log ln e की वैल्यू 1 होती है, ये d upon d x ये 1 है, x cube 1 से मल्टीप्लाई हुआ, x cube आ गया बेटा, इसका डेरिवेटिव 3x square हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें इस वक्त मिलेगा 3x square, be the correct answer. इसके बाद देखें बेटा, ये तो बहुत आसान बात है, ओरल क्वेश्चन है। ln x का डेरिवेटिव क्या होता है? शाबाश, 1 अपॉन एक्स। ln x का डेरिवेटिव 1 अपॉन एक्स हो जाएगा। ये लिखा हुआ है सीकेंड स्क्वायर एक्स, ये आपके पास d upon d x secant square x, तो सीकेंड स्क्वायर एक्स को मैं सीकेंड एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ। अब ये जो है पावर आ गई, अगर सिर्फ सीकेंड एक्स लिखा होता तो ये trigonometric फंक्शन होता, trigonometric फंक्शन का डेरिवेटिव एक्स का derivative secant x tangent x, लेकिन ये पावर आ रही है, मैं इसे पढ़ूंगा बॉक्स पावर फंक्शन। क्या पढ़ा जाएगा? Box power function. कितने स्टेप में सॉल्व होगा? 4 स्टेप में ये सॉल्व होगा। पहला स्टेप क्या है? देखो याद है आपको, d upon D x, अगर बॉक्स की पावर n लिखा हुआ हो तो याद करें पहला स्टेप पावर नीचे लेकर आए, दूसरा स्टेप बॉक्स को ऐसे ही लिखें, तीसरा स्टेप पावर में एक कम कर दें, और चौथा स्टेप डिफ्रेंशिएट करेंगे, सिर्फ और सिर्फ बॉक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो पहला स्टेप पावर को नीचे लेकर आ गए, दूसरा स्टेप बॉक्स को ऐसे ही लिखा, तीसरा स्टेप पावर में कम करेंगे 1 आ जाएगा, चौथा स्टेप डिफ्रेंशिएट करेंगे सिर्फ और सिर्फ बॉक्स को। ठीक है बेटा, ये रहेगा 2 सीकेंड एक्स पावर, और अब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे सीकेंड एक्स को। आपको याद होना चाहिए टेबल, उस टेबल के मुताबिक सीकेंड एक्स टेंजेंट एक्स है, ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे, सीकेंड एक्स सीकेंड एक्स क्या पढ़ा जाएगा? 2 secant square x multiplied by tangent x। तो यहाँ 2 secant square x multiplied by tangent x, इसका रिजल्ट आ जाएगा। तमाम इनवर्स फंक्शन का डेरिवेटिव होता है, तमाम trigonometric फंक्शन का डेरिवेटिव होता है, इनवर्स फंक्शन का डेरिवेटिव भी होता है। trigonometric फंक्शन सी से स्टार्ट हो, trigonometric फंक्शन सी से स्टार्ट हो, डेरिवेटिव में माइनस साइन आता है। इनवर्स trigonometric फंक्शन सी से स्टार्ट हो, डेरिवेटिव में माइनस साइन आएगा, तो यहाँ ये माइनस साइन है। और दूसरी बात, जो साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव है, जो साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव है वही कॉस इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव है। दोनों के derivative 1 upon under root of 1 माइनस एक्स स्क्वायर होगा। फ़र्क क्या होगा, साइन एक्स का डेरिवेटिव पॉजिटिव होगा और कॉस एक्स का डेरिवेटिव माइनस, तो कॉस इनवर्स एक्स का derivative minus 1 upon 1 plus x square है। अच्छा बेटा, ये समझने वाली बात है, एफ ऑफ वाई गिवन है, फंक्शन ऑफ वाई गिवन है, ये लिखा हुआ है लॉग ऑफ ए वाई लिखा हुआ है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है, तो ये विद रिस्पेक्ट टू वाई हो गई, with respect to y differentiate करना है, डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई, तो लॉग ऑफ ए वाई लिखा हुआ है, डिफ्रेंशिएट किया जाता है ln के साथ या लॉग ऑफ बेस ई के साथ डिफ्रेंशिएट किया जाता है, लॉग ऑफ ए के साथ डिफ्रेंशिएट नहीं करते। एक प्रॉपर्टी के तहत हम इसे चेंज करेंगे। प्रॉपर्टी क्या है, लॉग ऑफ बेस ई दो मरतबा लिख देंगे, ऊपर y है तो y पढ़ा जाएगा, बेस a है तो a लिख दिया जाएगा। ये प्रॉपर्टी है, इसे चेंज ऑफ बेस का नाम देते हैं। दो मरतबा लॉग लिख लिया, ऊपर y है तो y। अब देखें ये d upon D Y, इसे ln y पढ़ सकता हूँ मैं, इसे पढ़ूंगा ln a पढ़ा जाएगा, इसे ln y और y पढ़ा जाएगा। ln a, a constant है, उसका लॉग लें, उसका स्क्वायर लें, उसका trigonometric फंक्शन लें, कांस्टेंट आ जाएगा। 1 अपॉन ln a अपनी जगह रहेगा। अब आपके पास बचेगा सिर्फ ln y। बच्चों ln y को y के साथ डिफ्रेंशिएट कर दें तो 1 अपॉन y आ जाएगा। तो ओवरऑल जवाब आपको मिलेगा dy upon dx, ऊपर रिजल्ट 1 आया y ln a, तो ये जो रिज़ल्ट मिलेगा ये आपको रिज़ल्ट आ जाएगा y ln a के साथ इसका जवाब आएगा। I hope ये क्लियर है। इसके बाद देखें बेटा, ये बहुत आसान सी बात है, डेरिवेटिव ऑफ x की power a, x raise to power a है विद रिस्पेक्ट टू x, इसका डेरिवेटिव लेना है, d upon D x मालूम करना है। ए कांस्टेंट नंबर है, a belongs a b c पूरे कैलकुलस में कांस्टेंट होते हैं, तो पावर नीचे आ जाएगी और पावर में एक कम करेंगे, है ना, पावर नीचे आ जाएगी, पावर में एक कम कर दिया जाएगा। तो last option is the correct answer. अब आइए, ये लिखा हुआ है f of x sine x, याद होना चाहिए, sine x, cos x, tan x, इनके डेरिवेटिव ओरली तौर पर आपको पता हो। बेटा बताओ साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा? कॉस एक्स, कॉस एक्स का derivative minus sine x, tan x का डेरिवेटिव सीकेंट स्क्वायर एक्स होगा। अब आपके पास क्या लिखा हुआ है? एफ ऑफ एक्स आपको गिवन है, साइन 9x मालूम करना है, डिफ्रेंशिएट करेंगे एफ ऑफ एक्स के साथ, ठीक है। इसको शॉर्ट फॉर्म में एफ प्राइम एक्स पढ़ते हैं। अब साइन की पावर 1 आ रही है, they are trigonometric function. Sine x होता तो कॉस एक्स, अब ये साइन एक्स नहीं है, एक्स के अलावा है, इसे हम पढ़ते हैं साइन बॉक्स। और साइन बॉक्स को डिफ्रेंशिएट करना हो तो साइन एक्स का derivative cos x, sine box का डेरिवेटिव कॉस बॉक्स हो जाएगा। और बेटा उसके बाद डिफ्रेंशिएट करेंगे, सिर्फ और सिर्फ बॉक्स को डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ये रूल है। साइन 9x का डेरिवेटिव क्या होगा? कॉस 9x हो जाएगा। और फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे सिर्फ और सिर्फ 9x को, एंगल को डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो बेटा ये कॉस 9x आ जाएगा। और जब ये अप्लाई होगा 9x का डेरिवेटिव 9 होगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो ये शुरू में पढ़ा लिखा जाएगा, यानी 9 कॉस 9x। जो भी डेरिवेटिव का हिस्सा आता है वो कभी एंगल को डिस्टर्ब नहीं करता, शुरू में आ जाएगा 9 कॉस 9x, ये इसका जो है रिजल्ट आ जाएगा 9 कॉस 9x। ठीक है बेटा। अब देखें इनवर्स trigonometric फंक्शन, तमाम इनवर्स trigonometric फंक्शन का डेरिवेटिव होता है, तमाम इनवर्स trigonometric फंक्शन का डेरिवेटिव होता है। Sine inverse x, cos inverse x का डेरिवेटिव सेम होते हैं। कॉस इनवर्स एक्स में माइनस आता है, साइन इनवर्स में माइनस नहीं आता। तो ये जो रिजल्ट है 1 upon under root of 1 minus x square, इसका रिजल्ट होगा। अब ये आपके पास एफ ऑफ एक्स लिखा हुआ है, tan inverse 3x, क्या मालूम करना है इसका एफ प्राइम आपको गिवन है f of x tan inverse 3x, inverse function को डिफ्रेंशिएट कर लिया जाए, इनवर्स फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करेंगे आप, ये आएगा d upon d x, inverse function को डिफ्रेंशिएट किया। अब tan inverse x का derivative, tan inverse x, inverse function के तमाम डेरिवेटिव फ्रैक्शन फॉर्म में आते हैं। टेन इनवर्स में रूट नहीं आता, 1 प्लस एक्स स्क्वायर होता है। अब टेन इनवर्स बॉक्स हो तो x के अलावा हो तो 1 अपॉन 1 प्लस बॉक्स का स्क्वायर आ जाएगा और फिर बॉक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे, 1 अपॉन 1 प्लस बॉक्स का स्क्वायर 3x का होल स्क्वायर, और डिफ्रेंशिएट करेंगे आप 3x को डिफ्रेंशिएट करेंगे। अच्छा बेटा यहाँ पर आपके पास आया 1 अपॉन 1 प्लस 9x square और इसको अप्लाई करेंगे, 3x का डेरिवेटिव 3 आ जाएगा, तो ओवरऑल जवाब आपको मिलेगा 3 1 प्लस 9x square, ये इसका जवाब होगा 3 upon 1 plus 9x square be the correct answer. I hope ये क्लियर है। अच्छा बेटा यहाँ पे लॉग वाला सवाल है, y लिखा हुआ है, y दिया हुआ है ln sin x, dy over dx मालूम करना है, डिफ्रेंशिएट कर ले हम, तो dy upon dx d upon dx ln sin x, ठीक है। अब बताएं ln x, ln के कोई माने नहीं होते, या तो ln x होता है या ln box होता है। अब ये ln sin x है, ln box होगा। ln x का derivative 1 upon x, ln box का 1 अपॉन बॉक्स, और फिर बॉक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे, 1 अपॉन बॉक्स का मतलब 1 अपॉन साइन एक्स, और उसके बाद डिफ्रेंशिएट करेंगे आप किसे, साइन एक्स को डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ठीक है बेटा। अब ये आपके पास 1 अपॉन साइन एक्स और इधर अप्लाई करेंगे, साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या मिलेगा, कॉस एक्स आएगा, और आपके पास ओवरऑल जवाब ऊपर कॉस एक्स है नीचे साइन एक्स है, you get cot x, तो cot x be the correct answer, ठीक है। इसके बाद देखें बेटा, अभी हमने जैसे सवाल कराया, y आपको गिवन है log of a x, और dy मालूम करना है, dy मालूम करना हो, dy dx मालूम करना हो, दोनों सूरतों में डिफ्रेंशिएट कर दें। अब डिफ्रेंशिएट करने से पहले ये ln में होना चाहिए, लॉग ऑफ बेस ई में होना चाहिए, तो चेंज कर देंगे, दो मरतबा चेंज कर देंगे, ऊपर भी लिखेंगे लॉग ई, नीचे भी लॉग ई, ऊपर x है तो बेटा x आ जाएगा, नीचे a है तो a पढ़ा जाएगा। फिर देखें इसको, अब ये शॉर्ट फॉर्म में ln x हो गया, ये रहा ln a। अब हम इसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, dy upon dx d upon d x, बेटा ये ln x हो गया, ln a हो जाएगा, constant number 1 upon ln a बाहर आ जाएगा, सिर्फ बचेगा ln x, और सब जानते हैं ln x का डेरिवेटिव 1 अपॉन x। ये लिखा हुआ है dy upon d x। आपको dy और dx मालूम नहीं करना, dy मालूम करना है। y की वैल्यू log a x है, तो dy का मतलब है डिफरेंशियल ऑफ y। क्या मतलब है? डिफरेंशियल ऑफ y। तो कोई मसला नहीं है, ये वाला dx shift हो जाएगा, ऊपर मल्टीप्लाई कर दें 1 अपॉन x ln a, ये dx यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, dx x ln a, dx x ln a, ये dx upon x ln a इसका रिजल्ट आ जाएगा। अच्छा बेटा अब देखें, ये एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कहा जा रहा है d upon d x sine inverse sine square x plus cos square x। आप छोटी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, sine square x plus cos square x 1 के बराबर होता है, 1 कांस्टेंट नंबर है, तो इसका डेरिवेटिव आपको मिल जाएगा 0 के बराबर हासिल होगा। ठीक है बेटा। अब आइए tan inverse 2x को अभी बताया था मैंने, f of x आपको गिवन है, इनवर्स trigonometric फंक्शन है, 6 trigonometric फंक्शन होते हैं, हर एक का डेरिवेटिव है। इसी तरह से 6 इनवर्स trigonometric फंक्शन होते हैं, उनका भी डेरिवेटिव है। tan inverse का डेरिवेटिव मौजूद है, याद करें tan inverse x का डेरिवेटिव, tan inverse x, बेटा इसका डेरिवेटिव आपने पढ़ा 1 अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर, यहाँ डेरिवेटिव आ जाएगा 1 अपॉन 1 प्लस बॉक्स का स्क्वायर यानी 2x का होल स्क्वायर। उसके बाद आपने डिफ्रेंशिएट करना है सिर्फ बॉक्स को, 2x को, तो बेटा यहाँ पर 1 अपॉन 1 प्लस ये आ जाएगा 4x square और यहाँ 2x का डेरिवेटिव 2 पढ़ा जाएगा। बेटा ओवरऑल रिजल्ट आ गया 2 अपॉन 1 प्लस 4x square, ये इसका रिजल्ट आया 2 अपॉन 1 प्लस 4x square, 2 upon 1 plus 4x square इसका रिजल्ट मिल गया। और देखें यहाँ पर ये आपके पास फार्मूला पूछा गया, कॉट की पावर 1 dy मालूम करना है, तो dy upon d x differentiate करें d upon d x cot x। जितने भी trigonometric फंक्शन हैं, इनवर्स trigonometric फंक्शन है, अगर वो सी से स्टार्ट होते हैं तो उनका डेरिवेटिव माइनस आता है। याद करो कॉट एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, ये dy upon d x आ गया। आपको dy वो dx नहीं, सिर्फ dy मालूम करना है, डिफरेंशियल ऑफ y मालूम करना है, तो यहाँ का dx shift हो जाएगा माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, dx। तो ये जो ऑप्शन है हमारे पास, ये जो है इसका रिजल्ट पढ़ा जाएगा बेटा। और देखें ये लिखा हुआ है ln cos x, इसका dy over dx मालूम करना है। y बराबर है ln cos x, इसे डिफ्रेंशिएट किया जाए, dy upon dx d upon dx ln cos x। ठीक है, अब ln का कोई माने नहीं होते, या तो ln x होता है या ln box होता है। तो ln के साथ जो कुछ लिखा हुआ है ln box, ln box का डेरिवेटिव 1 अपॉन बॉक्स यानी 1 अपॉन cos x, उसके बाद डिफ्रेंशिएट करेंगे हम, इस बॉक्स को डिफ्रेंशिएट कर देंगे cos x को। अच्छा बेटा, ओवरऑल रिजल्ट आपको मिलेगा 1 अपॉन cos x, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे माइनस का साइन x आ जाएगा, ऊपर plus minus minus sine x upon cos x, sine x upon cos x। तो बेटा हमें ओवरऑल जवाब मिलेगा, माइनस अपनी जगह रहा, साइन अपॉन कॉस किसके इक्वल आ गया टेंजन एक्स, तो dy upon dx ये बराबर हुआ माइनस टेंजन एक्स, तो माइनस टेंजन एक्स इसका रिजल्ट आ जाएगा। I hope ये क्लियर है बेटा। इसमें तकरीबन हमने 31 MCQ इकट्ठा किए हैं, तो रिमेनिंग MCQ इंशाल्लाह हम अगले वीडियो में रिकॉर्ड करेंगे। अपना ख्याल रखें, इस वीडियो को 1 से 2 मरतबा देखें ताकि अच्छी आपकी प्रैक्टिस हो। बेटा पढ़ते जाइए, आगे बढ़ते जाइए। Thank you.